ब्रिक के बाद आपका स्वागत है भोपाल के राजा भोज एरपोर्ट के समवेदान शील रन्वेप पर चेक आफ हो रहे विमान के सामने युवक पहुच गया यदेख पालेट को विमान रोखना पड़ा इस युवक ने इस से पहले एरपोर्ट पर खड़े हेलिकॉप्टर को छती गरस्त किया इस घटना ने एरपोर्ट की सुरक्षा पर सवालिया निशान लगा दिया है राजा भुज एरपोर्ट की सुरक्षा भगवान भरोसे है अब तक कुटे सियार और भैस के विमान के सामने आने की घटनाएं हुई है यह पहला मौका है जब सीधे टेक ऊफ हो रहे विमान तक कोई सिर्फिरा युवक पहुँच गया एरपोर्ट पर अंदर जाना आचान नहीं है लेकिन इस घटना ने एरपोर्ट की सुरक्षा की पोल खोलकर रगदी है यह पहला मौका है तब कोई सिर्फिरा सीधे विमान के सामने तक जा पहुचा है रंबे के शुरवाती छोर और टैक्सी वे के बीच में CISF के पॉइंट है यहाँ जवान तैनात रहते हैं चारो तरफ वाच डॉग लगे हैं ऐसे में एरपोर्ट की सुरक्षा पर सवाल खड़ा होना लाजमी है विशेशग्यों का कहना है कि स्टेट पुलिस और CISF के बीच समन्वे की कमी के कारण ही युवाक अंदर तग खोसाया यदि स्टेट हैंगर पर घुसते ही पहले ही पुलिस CISF को सूच ना दे देती तो शायद युवाक रणवे तक नहीं पहुच पाता वहीं CISF ने रणवे पर आते ही उसे क्यों नहीं पकड़ा यह भी जांच का विशे है CISF के जवानों ने उसे हिरासत मिलेकर जब पूछा कि तुम यहां तक कैसे और क्यों घुसे तो सिर्फिर युवाक ने कहा मुझे कमांडो बनना है मैं देश की सेवा करना चाहता हूँ युवाक सेगांधी नगर पूलिस पूश्टाच कर रही है एयरपोर्ट पर घुसने के बाद युवाक बड़े आराम से रन्वे पर पहुँझ गया जहां स्पाइस जेट के उडान संख्या SG 3721 उदैपूर के रेट टेक आफ हो रही थी विमान ग्राउंद पर ही था कि पालेट को सामने एक युवाक दिखाई दिया उसके हाथ में पारी की बोतल और पत्थर थे सुरक्षित और समवेदन शील छेत्र में युवाक को देख चालक दल हैरान रह गया पालेट ने विमान को टेक आफ करने के बजाए वापस टैक्सी वे की तरफ मोड दिया इसी बीच युवाक दोड़ता हुए एपरिन की तरफ भागा और पत्थर से एक हेलिकॉप्टर के कांच तोड़े में युवक ने बताया कि वे बीसी एकी पढ़ाई कर रहा है युवक से सघन पूष्टाज की जा रही है साथ ही उसकी मांसी कि सिदी के बारे में भी मनोची किसिकों से भी राय मांगी गई है युवक के खिलाफ अती सुरक्षित इलाके में अनाधिक्रत रूप से घुसने ठेलों से मेलो ता पकदंडियों से सडकों ता गाउं से शेहरों ता व्यापार से उद्योगों ता राज़्टीती से कूट मीती ता दखन नीउज आपके हत्ता आप देख रहे हैं दखन नीउज